नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू जागरन हाई टेक, 2024 की शुरुआत, वर्ल्ड के सबसे बड़े मनुफाक्चर हे, हीरो मूटो का उपने की है, एक्स्ट्रीम 125R के साथ, एक ऐसी कैटेगरी में मूटोसेकल आ रही है, जहाँ पर अल्रीडी पलसर और रेडर प्रेजेंट है, म और ये मोटोसेकल डीलर्शिप पे पहुचेगी, अराउंड 20th of February, तो अगर आप लाग रुपे के अराउंड एक मोटोसेकल खरीदना चाहते हैं, this can be an option for you, चलिए बताते हैं, first look, walk-around में क्या कुछ आपको इस मोटोसेकल में मिल जाएगा, क्यों है, ये दूसरे offering से खास, और साथ ही साथ इसका review आपको कल मिलेगा चैनल पे, तो अगर वीडियो पसंद आता है, ज़रूर अन तक हमाज साथ बने रहे हैं, चैनल को कलीजी सब्सक्राइब, दोसर सबसे बड़ा जो हिस्सा है इसका engine, 125cc का, अगर पास आते हैं तो देखीगा, 125cc का single cylinder air cool motor दिया गया लगबग 11hp की ताकत बनाती है ये engine, पुलसर से थोड़ा सा कम है, लेकिन आपको यहां पे good thing is like, आपको kickstart मिल जाता है, air cool motor है, मेकानिकल की बात करें तो front में, front में दिया गया है 37mm का telescopic और यहां पे तो मिलता ही है, और यह लौती गाड़ी है segment में, जहां पे आपको ABS का option भी मिल जाता है, frame की अगर बात करें तो यहां पे जो frame दिया गया है, यह diamond type frame इस्तमाल हो रहा है, पीछे की और आएं, तो यहां पे जो exhaust दिया गया है, उसको पर देखें, जो हगर दिया गया है, यह metal में finish किया गया है, जो quality है, ठीक ठाक है, अगर आप पास से देखें, this quality feels decent, यहां पे आपको थोड़ा brushed aluminium finish दिख जाएगा, MRF के rubles चड़ाए गया है, 120 by 80, R70 यहां पे wheels दिया गया है, टायर हगर भी दिया गया और यहां पे मुझे metal finish दिख रहा है, जो swingarm के साथ जोड़ा गया है, यहां पे जो side panels दिया गया है, यह ग्राफिक्स मुझे सबसे इ charging है, और नीचे की और जो engine का काउल दिया गया है, यह मुझे थोड़ा stylish दिखाई पड़ रहा है, इस motorcycle के साथ, seat की बात करें तो काफी accessible seat है, मेरी height है, 5 foot 8 inch और मैं काफी अराम से इसमें बैठ सकता हूँ, यहां पे पीछे की और grab rails भी दिये गया है, और यह step seat है, अगर instrumentation क की और आएं तो instrumentation देखिए, digital में finish किया गया है, जो switchboard quality है, यह भी मुझे ठीक ठाक लग रहा है, बहुत जादो तो मैं उन्दा या आप market नहीं कहूंगा, लेकिन segment के साब से ठीक ठाक है, hazard lights भी दिये गये है, काफी naked सा design, lights यहां पे देखिए, बड़े extreme से मिलता जुलता ह है, projector beams दिये गया है, उपर यहां पे जो winkers है, यह भी LED में finish किया गया है, टैंक जो है, लगबग यहां पे 11 लिटर का टैंक आपको मिल जाता है, overall काफी muscular लग रही है, आपको कैसी लग रही है, first look of the hero extreme 125R, आप मुझे comment section में जरूर बता सकते हैं, on road कीमत लगबग 1,20,000 के around होगी, इसका full review कल channel पे आजाएगा, अगर पसंद आया हो यह video, जरूर like share कीजिये, और कोई particular question हो, पूछी हमें, we will cover that in our first drive review, thank you so much for watching.